जिस तरह किसी स्रद्जास्थल पर आकर एक असीम शांती मिलती है एक नई उर्जा मिलती है वैसे ही अनुभूती मुझे यहां सर्दार शाहब के पास आकर के हो जबता है जैसे उनकी प्रतीमा का भी अपना एक व्यक्तित्व है सामर्त है संदेश है उतनी ही विशाल उतनी ही दुरदर्शी और उतनी ही पवित्र देश के अलग-अलग कौने से किसानों से मिले लोहे से अलग-अलग हिस्सों की मिट्टी से इस भव्य प्रतिमा का निर्मान हुआ है उसका आधार बना और इसलिए ये प्रतिमा हमारी विविजता में एक ताव का भी जीवन प्रतीक है जीता जाकता संदेश है आज से ठीक एक साल पहले दुरियां की सबसे उची प्रतिमा को देश को समर्पित किया गया आज ये प्रतिमा सिर्फ भारत वास्यों को ही नहीं पूरे विश्व को आकर्शित कर रही हैं प्रेरित कर रही है और मैं आज अनुभाव कर रहा हूं कि सरदार साथ की भद्य प्रतिमा ये सिरब प्रवास का नहीं ये प्रेरिना का स्थान है आज इस प्रेरिना स्थली से सरदार वल्लभाई पटेल को स्रदासुमन अर्पित करते हुए सपोन राष गवरव का अनुभाव कर रहा आज एका अनुभाव कर रहा हूं कर रहा हूं कर रहा हूं